आज की इस वीडियो में आप लोग को बताने वाला है यूट्यूब के टॉफ सेवन ऐसी फीचर जिनका यूज अगर आप तो करते हो यूट्यूब चलाने के लिए तो आप लोग का यूट्यूब चलाने का एक्स्परेंस और भी ज्यादा इन्हेंस हो जाने वाला है यह जो पर नहीं हो यार तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना बैल आकन प्रेस कर लेना तो हेलो गाइस मैं हूँ अधित्य आप देख रहा अधितना यूट्यूब चैनल चले वीडियो स्टार्ट करते हैं फ्री पीटियूब कैस अर्ण करने के लिए डाउनलोड करें डाउनलोड रिस्क्रिप्शन में है डाउनलोड करते ही साइन बोनस पर फिफ्टी रूपीज पेटियम तो यहां पर हम लोग जैसे कोई वीडियो देखते रहते हैं यहां पर कोई पार्ट हम लोग को पसंद आने लगता तो हम लोग फने फ्रेंड से किसी को पर सेयर करते हैं उसे लाइक कि जैसा आप जहां से चाहते होlles से आप चाहते हैं कि 2 मिनिट से यह वीडियो सामने वाला इंसा तो आप लोग उच ऐसा लिइसा लिंक चेनरेट करो का तो ऩो इसका बढ़ करो उन्से इसा करना है अरव ब्रेंग को चेकर आप अफेलए यहां पर पिलिक करो फिर प आप लोग उने link paste किया, उसके बाद वहाँ पर एक देना है question mark, उसके बाद T, T for time, ठीक है, तो question mark देना है T, फिर equals to, and वहाँ पर जीतना भी minute, या फिर second का आप लोग का part दिखाना है, यहाँ पर मुझे 2 minute 30 second से दिखाना है, तो मैं यहाँ लिखूँगा, 0 2 M, M for minute होता है, त 0 2 M, उसको 30, उसको बाद second के लिए S use करोंगा, ठीक, and इसको send कर दूँगा, and जैसे ही, इस पर send करने के बाद मैं click करूँगा, इस link पर तो देखो, वो वीडियो वहीं से start हो गया, जितना मैंने time duration वहाँ पर लिखा था, तो सामने वाले को अगर आप लोग इस तरीके से ब 20 बगरा, तो hour में होती है, मैंने हाँ minute वाला बता है, तो उसमें भी same करना, question mark देदाना, T equals to, जैसे 1 hour 20 minute 40 seconds का एटीक है, तो वहाँ पर लिख दना, 0 1 H के लिए, hour के लिए H, उसका बत फिर 20, फिर M, फिर 40, फिर S, तो इस तरह करके जब link आप लोग को send करोगे, तो आप ल YouTube के application में हम लोग को 480P से ज्यादा के resolution में वीडियो देखने का option नहीं मिलता है, तो इस trick में यही आप लोग को बतांगो, कैसे आप लोग 480P से ज्यादा के resolution में वीडियो देख सकते हो, अगर आप लोग देखना चाहते हो, तो वो भी without किसी app के, तो आप लोग को simply से अप Chrome browser को open करना है, Chrome browser को open करने का 3.2 उपर में click करना है, फिर desktop site का option मिलेगा, उस पे click करना है, उसके बाद यहाँ पर type करना है YouTube.com, जैसे ही search करोगी तो आप लोग का YouTube.com open होके आ जाएगा, जैसा की PC या फिर laptop में open होता है, उसके बाद यहाँ पर जो भी वीडियो देखना है, उसके वीडियो पर click करो, and then नीचे एक settings का icon देखने को मिलेगा, उस पे click कर दोना, and यहाँ पर देख सकते हो, काफी सारे options है, लेवाल आ चुके है, जैसे की 480p से plus के 720p, 1080p, and उसके उपर से भी option आप लोग को देखने को मिल दाएंगे, उसका जो भी resolution में आप लोग को वी tp से जादे के resolution में देख सकते हो, तो अगर आप लोग को वीडियो देखना है, तो आप लोग आई button पे click करके देख लेना, तो चलिए बढ़ते हैं guys, अपने third trick की और, तो third trick है guys, वो भी कावी अच्छा है, अगर आप लोग को लोग को वीडियो में comment करना अच्छा लगता और आप लोग चाहते हों कि आपका comment थोड़ा attractive दिखे, ताकि उसमें आप लोग को hurt मिले या फिर उसका reply मिले, क्योंकि attractive comments देखने में जादे अच्छा लिखते हैं, तो इसके लिए आप लोग कैसे कर सकते हो, वो ही आप लोग को बता, तो आप लोग को जीज़ी वीडियो comment करना है, उस वीडियो को comment section में चले आप लोग करना, उसको बहाँ पर type करना, start, फिर जो भी लिखना हो, वो लिख देना, फिर start लगा देना, उसको जैसे ही send करो तो यह आपका bold हो जाएगा, मेरा यहाँ पर bold होके नहीं आएगा, क्योंकि मेरा phone काफी ज़्यादा पुरान comments को, तो वो भी आप लोग कर सकते, इसके लिए आप लोग को कोई-सा भी font वाला application डाउनलोड करना है, वैसे एक application का link में description में दे दूंगा, आप लोग वो भी download कर सकते हो, और उसके बाद उस application को open करना, जो भी comment आपको लिखना है, वहाँ पर लिख देना, उसके बाद उस वाथे trick की और चौथा trick में काफी कमाल काया है, और यह काफी ज्यादा useful होने माला है, तो simply होता है कि जैसे आपके घर में चोटे बच्चे होते होते हैं, या फिर आप लोग भी कभी movies download करते हो, ठीक है, YouTube पे download का button होता है, वहाँ पर download पर click करके हम लोग कोई भी videos download कर सकते है बच्चों के लिए, तो आज कल के तो लोग ज्यादा वीडियो उसको download कर लेता है कि मैं बाद में उसको देखे होगा, तो इससे क्या होता है, इसकी phone का phone storage बहुत ज्यादा full हो जाता है, और phone hang करने लगता है, इन storage फूल हो जाने कवेसे आप लोग भी सोचते हो कि यार storage जगावा है, वहाँ पर आप उसको set कर सकते हो ताकि आपका memory card में जगा full हो ना कि phone storage में, इससे आप लोग को phone storage ज्यादा full ने होगा, तो ये करने के लिए आप लोग को simple सा, एकदम दो steps follow करने बस आप लोग का हो जाएगा, तो इसके लिए guys, सब से पहले आप लोग को अप please enable करदेना, जैसे आप लोग enable करते हो, तो बस हो गया आपका काम, अब आप लोग कोई भी वीडियो अगर YouTube पर download के लिए लगाते हो, तो आपके phone storage में नहीं download होगा, वो SD card में download होगा, और इससे आपका phone storage full नहीं होगा, अब बात करते है guys, पांच में trick की, तो ये भी काफी ज़्यादा useful trick है, आप लोग के बहुत ज़्यादा काम आने वाला है, क्योंकि guys, जब भी हम लोग कोई वीडियो को skip करते हो, या तो पीछे या फिर आगे, तो वहाँ पर हम लोग का देखते हो, कि 10-10 second skip होता है, okay, तो guys, आप लोग इसको change भी कर सकते हो, या तो आप लोग जाना है general वाले option में, general वाले option में जाने के बाद guys, नीचे आप लोग के एक option देखने को मिलेगा middle में, double tap to seek, उस पर click कर रहा है, यहाँ पर देख सकते हो, आपका पहले से 10 second select होगा, लेकिन आप यहाँ पर 5 second भी कर सकते हो, 15, 20, 30, 60 second भी कर सकते हो, तो मैंने यहाँ यहाँ select कर लिया, उसके बाद देख सकते हो, यहाँ पर मैं अगर वीडियो को skip कर रहा हूँ, तो यहाँ पर देख सकते हो, वो 20-20 second का skip जा रहा है, यहाँ पर पहले 10-10 second का जाता था और अब 20-20 second का जा रहा है, तो कुछ इस तरीकी से आप लोग इस feature का use कर सकते हो, यह भी आप बहुत ही ज़्यादा काम आने वाला है, तो अब बात करते हैं, 6th trick जो कि यह भी काफी काम आने वाला है, जैसे कि आप लोग को पता है कि हम लोग कोई भी चीज सर्च करते हैं, यूट्यूब पे, तो हाँ पर search result हमेशा सो होते रहता है, कि हम लोग ने past history में क्या चीज सर् देख रहा हूं, वो सारी चीज यहाँ पर YouTube बिनास हो, वो पाउस हो जाए, तो ऐसा आप लोग कर सकते हैं, वैसे तो YouTube में turn in cognitive mode का भी option है, बट आप लोग उसका use भी कर सकते हो, या फिर इस जो मैं बता रहा हूँ, इसका भी use कर सकते हो, इसके लिए सबसे पहले आप लोग कुछ भी search करते हो, न तो वह वहाँ पर नहीं दिखने वाला है, और कोई भी video कर देखते हो, तो कोई भी video वहाँ पर नहीं सो होने वाला है, watch history पे, guys अब बात करते हैं, last trick जो कि है, 7th trick, वो है guys, caption या फिर subtitles वाला, तो यहाँ पर हम लोग कोई भी video उसको देखते हैं, जिस लिए काफी कमाल का ये चीज है, guys, मैंने भी अभी search किया था, तो मुझे समझ में आया इस चीज को, तो मैंने सोचा, आप लोग को भी बता देता हूं इस video के तुरू, तो यहाँ पर आप लोग उसके text के style को change कर सकते हो, उसके size को घटा बढ़ा सकते हो, color तक को change कर सकते हो यार, तो काफी कमाल का ये बिट्रिक है, तो इसके लिए क्या करना है, सबसे पहले तो आप लोग अपने YouTube application को open कर लेना है, यहाँ पर आप लोग अपने logo वाले option पर click करना है, उसके बाद नीचे settings का जो option देख रहा है, वहाँ पर click कर देना है, तो यहाँ पर आप लोग को कुछ options देखने को मिल जाएंगे, तो यहाँ पर देखो captions का turn off रहेगा, उसको आप लोग enable कर लेना, और उसके बाद यहाँ पर language text size और caption style देखने को मिल जाएगा, तो यहाँ पर आप लोग देखो text size पर click करका, यहाँ पर काफी सारे options मिल जाते है, large, extra, large, normal, तो यहाँ पर और background को color black हो चुका है, लेकिन यहाँ पर और भी आप लोग extra customization करना चाहते हो, जैसे कि और भी colors चाहते हो, तो फिर से caption style पर click करना, और नीचे आप लोग एक option देखने को मिलेगा, custom का, custom पर जैसे ही click करो है, तो फिर से आप लोग को सामने नीचे और भी extra options open होके text color है, font family है, तो यहाँ पर जैसे background color पर click करके आप लोग कोई सामने color select कर सकते हो, लैक green और भी काफी सारे options अवलेबल है, और यहाँ पर आप लोग text के color को भी change कर सकते हो, तो जो भी customization के नीचे ऑथ हो, तो जो भी customization का आप लोग नने की हो, तो जो भी customization वाले या caption वाले videos आप लोग को बताया YouTube के related and मैंने आप लोग उसे बोला था जो वीडियो के लाश में आप लोग को एक और ट्रिक बताऊंगा bonus जो कि अगर आप लोग YouTube से ज्यादा music सुनना पसंद करते हो तो उसके लिए होगा तो यह ट्रिक है guys कि आप लोग को तो पता ही कि अगर आप लोग चाहे audio हो दोनों ही चलेगा आप लोग का background में और इस ट्रिक के लिए guys आप लोग को कोई भी third party application डाउनलोड करने की ज़रूत नहीं है यहाँ पर आप लोग को फोन में ही direct ही हो जाएगा बस एक छोटा सा ट्रिक अप्लाई करना है कि सबसे पहले तो आप लोग अपने फोन आप लोग को कर देना है अपनी फोन से minimize जैसे minimize करोगे YouTube का जो भी वीडियो या audio होगा वो या तो play होता रहेगा या तो फिर पाउस हो जाएगा तो इसके लिए फिर आप लोग अपने notification बार में देखना वहाँ पर देखोगे जो भी audio या फिर वीडियो था वहाँ पर आप से आप लोग उसको play pause कर सकतो और background में इस तरीके से आप लोग का वीडियो है चलता रहेगा तो यह थे guys YouTube के कुछ interesting and useful tricks जिसका use करने प्याद आप लोग को भी काफी मजा आने वाला YouTube चलाने में तो I hope इन में से तो आप लोग को कुछ tricks नहीं पताऊंगे जो कि इस वीडियो में आप लोग को new पता चला है तो यह इसी बात पी वीडियो को like कर दो आप लोग को like नहीं करते हो काफी कम likes आते हैं मुझे तो यार वीडियो को जरूर से like कर दो अगर वीडियो का थोड़ा सा भी कोई भी part पसंद आयो और जो tricks आप लोग को सबसे ज्यादा पसंद आ है तो उस चीज के बारे में comment में जरूर से बताना उस trick के बारे में और कोई problem आ रही हो तो वो भी आप लो comment में पूछ सकते हो या फिर मुझे directly instagram पर मैसेज कर सकते हो मैं वहाँ पर भी सारे को एक reply दे देता हूँ तो इस वीडियो बस इतना ही गाईज एंड हाँ अगर चैनल को अब तक सब्सक्राइब कर नहीं तो या चैनल को सब्सक्राइब कर लो बैल एकन प्रेज कर लो क्योंकि यहाँ पर मैं ऐसे ही tips और ट्रिक्स लेटर वीडियो लात रहता हूँ विलते अपने नेक्स वीडियो गाईज तब तक लिए टेक क्यार एंड बाइबाइ